जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। Udham Singh, जलियांवाला बाग के बदले की ऐसी कहानी जो कि शायद अभी तक भारतीय सिनेमा में कभी दिखाई नहीं गई। Udham Singh जो कि मतलब Vicky Kaushal के किरदार में अभी जो रिलीज़ हुई वो मूवी काफ़ी अच्छी थी, काफ़ी अच्छे तरीके से उस मूवी को दिखाया गया, उस मूवी में उस कहानी को बहुत अच्छे तरीके से पिरोया गया। हर एक चीज़ मतलब कैरेक्टर से लेकर लोकेशन से लेकर जो भी वीडियोग्राफी थी, हर एक चीज़ बहुत अच्छी थी। ऐसे में सभी लोग ये कयास लगा रहे थे कि भाई ये मूवी तो Oscars में ज़रूर जाएगी। ऑब्वियस ही बात है, इतना बड़ा कांड हुआ था और फिर उसमें जो बदले की कहानी थी वो सब दिखाया गया था। मतलब ट्वेल्व ईयर्स अ स्लेव जो भी मूवी आई थी उस मूवी को भी काफ़ी प्रतिष्ठा मिली थी इसी चीज़ को लेकर कि भैया देखिए इतनी बड़ी ऐसी चीज़ को इन लोगों ने उठा के दिखाया है। लेकिन जब Oscars के लिए गई और वहाँ पर जो इसको कहकर रिजेक्ट किया गया है ना, वो काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार चीज़ है। मतलब सबसे पहले आपको एक मूवी याद होगी Slumdog Millionaire. Slumdog Millionaire में क्योंकि भारतीयों को गरीब दिखाया गया था तो ये कहानी सच्ची थी, और ये कहानी सच्ची थी, अच्छी थी, इसीलिए उस मूवी को Oscar भी ढेर मिल गए। लेकिन Udham Singh को जो बोलकर Oscar के लिए नामित करने से ही मना किया गया है ना, वो एक जो बात है वो आपको चौंका देगी। Vicky Kaushal की हालिया film Sardar Udham Oscar award के लिए चुनी गई चौदह भारतीय फिल्मों की लिस्ट में से एक थी, जो अब इस रेस से बाहर हो गई है। मतलब देश के क्रांतिकारी शूरवीर Sardar Udham Singh की बायोपिक पर बनी इस फिल्म को फेडरेशन ऑफ इंडिया की जूरी ने Oscar की Entry से बाहर कर दिया है और अब इसके पीछे की वजह भी सामने आई है। तमिल मूवी कुंजगल को फिल्म जगत के इस सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार चौरानवे अकेडमी अवार्ड्स के लिए ऑफिशियल Entry मिल चुकी है। ऐसे में लोग सोशल मीडिया पर जूरी के सिलेक्शन पर सवाल उठाने लगे। अब बताया गया है कि Vicky Kaushal की इस फिल्म को Oscar के लिए भारत की ओर से ऑफिशियल Entry क्यों नहीं दी गई। बता दें कि इस साल Oscar के लिए भारत की ओर से Vicky Kaushal की Sardar Udham, विद्या बालन की शेरनी के अलावा मलयालम नया नयाट्टू और तमिल फिल्म कुंजगल मंडेला समेत कुल चौदह भारतीय फिल्में Oscar 2022 की रेस में शामिल हुई थी। हालांकि जूरी ने तमिल फिल्म कुंजगल को Oscar के मैदान में उतारने का फैसला लिया है। जूरी मेंबर्स में से एक इंद्रदीप दासगुप्ता ने टाइम्स ऑफ इंडिया से हुई बातचीत में Vicky Kaushal की film sardar udham को नहीं चुने जाने की वजह बताई है। उन्होंने कहा कि विकी की ये फिल्म थोड़ी लंबी है और जलियांवाला बाग कांड पर बेस्ड है। देश की आज़ादी के लिए लड़ने वाले एक हीरो पर लैविश फिल्म बनाने की ईमानदार कोशिश की गई है, लेकिन एक बार फिर से इस दौरान इसमें ब्रिटिश के खिलाफ हमारी नफरत दिखाई गई है। ग्लोबलाइजेशन के इस दौर में इस नफरत को बनाए रखना सही नहीं है। एक अन्य जूरी सुमित बसु ने कहा कि film Sardar Udham cinematography quality जैसे कैमरा वर्क, साउंड डिज़ाइन और दौर के चित्रण की वजह से ये लोगों को काफ़ी पसंद आई है। मुझे लगता है कि फिल्म की लंबाई एक इशू है जिसके क्लाइमैक्स को दिखाने में काफ़ी देरी की गई। जलियांवाला बाग कांड में मौत के घाट उतारे गए लोगों के लिए रियल दर्द को महसूस कराने में काफ़ी वक्त लग गया। फैंस जूरी के चॉइस में चॉइस से खुश नहीं थे और लगातार सोशल मीडिया पर सवाल करने लगे थे। वे विकी की इस फिल्म की तुलना साल 2008 में चुनी गई फिल्म स्लमडॉग मिलेनियर से करने लगे कि जब वो फिल्म चुनी गई तो आखिर Sardar Udham Singh क्यों नहीं। ऑब्वियस सी बात है, Sardar Udham Singh में भाई ब्रिटिशर्स के खिलाफ नफरत दिखाई गई क्योंकि ब्रिटिशर्स ने उस समय ऐसा काम किया था। अगर आप इस मूवी को एक पीरियड मूवी मानकर देख रहे हो तो उस समय जो जलियांवाला बाग कांड हुआ था क्या वो गलत नहीं था?
और उस कांड के लिए आप जानते हैं ब्रिटिश सरकार ने अभी तक माफ़ी भी नहीं मांगी। मतलब कई सारे केसेस में होता है कि बाद की जो सरकारें आती हैं वो लोग माफ़ी मांग लेते हैं, लेकिन उस चीज़ के लिए अभी तक माफ़ी नहीं मांगी गई है। तो फिर आप कौन होते हैं उसको जस्टिफाई करने वाले ठेकेदार? आपका कुछ कहना है इस बारे में जो comment करके ज़रूर बताइएगा। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।